हाय गाइस, एक बहुत ही सिंपल सा एरर दिखाता हूँ और उसका सिंपल सा सॉल्यूशन है जो कि बहुत लोगों को नहीं कर पा रहे हैं और उनको प्रॉब्लम हो रही है। तो देखिए, मैंने XAMPP का इंस्टॉल किया हुआ है और मैं यहाँ से MySQL चलाना चाहता हूँ, मतलब MySQL में कमांड्स वाली जो रन होती है वर्क करना चाहता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली शेल इसको ओपन करूँगा। कंट्रोल पैनल का जो XAMPP control panel उसको मैंने ओपन किया। इंस्टॉल करने के बाद ही आपको मिलता है XAMPP को इंस्टॉल कर लीजिएगा इसका ऑफिशियल WebSite से, उसके बाद इसको आप ओपन कर पाएंगे। सो मैंने यहाँ शेल में क्लिक किया। अब यहाँ शेल में आके मैं क्या करूँगा, शेल में आके मैं इसको जूम कर लेता हूँ पहले। उसके बाद मैं यहाँ पर MySQL में या फिर MariaDB में एक्सेस करने की कोशिश करूँगा। तो उसके लिए मैं क्या लिखता हूँ, यहाँ पर MySQL लिखा, मैंने इंटर की प्रेस किया और यहाँ पर मुझे एरर मिलता है, error two double zero two can't connect to MySQL server on localhost, ये मिलता है। मैं समझता हूँ कि इसमें अगर यूज़र नेम लिखूँ तो शायद हो जाएगा MySQL लिखा, डैश यू लिखा, फिर रूट लिखा और पासवर्ड है नहीं तो हम लोग पासवर्ड के लिए करेंगे नहीं, हम इंटर की प्रेस करते हैं। इस पर भी ये हमारा देखिए कि नहीं कनेक्ट होगा, इसमें भी हमें सेम वही एरर देखने को मिलेगा। सो, इसको मैं एग्जिट कर देता हूँ। इसको एग्जिट कर दिया मैंने। अभी देखिए आपने यहाँ पर MySQL Apache start नहीं किया और आप शेल को एक्सेस करना चाहते हैं तो वैसे हो नहीं पाएगा। आपको क्या करना पड़ेगा, अपाचे और MySQL दोनों यहाँ पर रन कर लीजिए। इसे सिर्फ MySQL करने से भी आपका काम हो जाना चाहिए, बट मैं दोनों ही रन करता हूँ। मैंने दोनों रन किया। अब शेल आप ओपन कीजिए। अब जब आप ओपन करेंगे और आप इसको करेंगे बड़ा, थोड़ा सा मैं कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। अब मैं यहाँ पर अगर MySQL लिखता हूँ तो फिर मुझे एक एरर मिलेगा। इसमें कहेगा कि access denied for user R. तो आप एज अ आर इसमें लॉगिन नहीं कर सकते because MySQL में, आपके MySQL में कोई भी आर यूज़र अभी तक आपने क्रिएट नहीं किया है। तो इसमें आपको यही दिखाई देगा कि access error one zero four five access denied, और ये वाली यूज़र से आप एक्सेस करना चाहते हैं तो नहीं हो पाएगा, पासवर्ड नो आपको दिखाई दिखाई दे रहा है। आपको रूट से लॉगिन करना पड़ेगा, रूट से लॉगिन करना पड़ेगा बिकॉज एक ही यूज़र है इसमें MySQL में रूट, जिसमें जो कि पासवर्ड लेस है, इसमें कोई पासवर्ड नहीं, ब्लैंक है। तो अब इसमें लॉगिन कैसे करेंगे, वो लिखना पड़ेगा MySQL dash you, फिर रूट लिखिए, कोई पासवर्ड नहीं, अगर पासवर्ड होता तो आपको डैश पी लिखिए, फिर पासवर्ड प्रॉम्प्ट आता, फिर आपको पासवर्ड लिखना पड़ता। बट मेरे केस में कोई पासवर्ड नहीं बिकॉज मैंने अभी फ्रेश इसको इंस्टॉल ही किया है। तो MySQL डैश यू और इसमें रूट यूज़र है मेरा जो मैं इसको स्पेसिफाई कर दूँगा। तो अब एंटर की प्रेस करेंगे तो अब आपका ये कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि MariaDB के साथ कनेक्शन बना चुके हैं। यहाँ पर सो डेटाबेसेस सेमीकोलन लिख के एंटर की प्रेस करेंगे तो आपको सारे डेटाबेसेस यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। ओके, सो ध्यान रखिए कि आप क्या कर रहे हैं और क्या आपको एरर मिल रहा है। अगर आप एरर, एरर्स को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्या समस्या है और इसका क्या सॉल्यूशन है। दो सॉल्यूशन, दो समस्याएं थी यहाँ पर। एक, आपने इसको बिना स्टार्ट किए हुए, यानी कि शेल को, इस MySQL को बिना स्टार्ट किए शेल से आप लॉगिन करने की कोशिश कर रहे थे MySQL पे, जो हो नहीं पाएगा, जिसके लिए आपको टू डबल ज़ीरो टू का एरर मिलता है। और जब आपने उसको Server को स्टार्ट कर लिया, यानी कि MySQL को भी आपने स्टार्ट कर लिया, उसके बाद भी अगर आप सिर्फ MySQL लिख के इसको लॉगिन करेंगे तो भी आपका काम नहीं हो पाएगा, आपको मिल जाएगा ये वाला एरर। तो आपको प्रॉपर देना पड़ेगा कि आप किस यूज़र के साथ लॉगिन करना चाहते हैं, बिकॉज इनिशियली आपके MySQL पे या फिर MariaDB पे एक ही यूज़र है जो कि है रूट यूज़र, जो बिना पासवर्ड का होता है, ब्लैंक होता है। यहाँ पर आप आर यूज़र के साथ लॉगिन करना चाहते हैं जो कि पॉसिबल ही नहीं है, बिकॉज आर नाम का कोई यूज़र आपके MySQL में नहीं है। आर नाम का यूज़र आपके विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में हो सकता है, बट MySQL में नहीं है। तो ये ध्यान में रखिए और फिर आप अच्छे तरीके से इस पर काम कर पाएंगे, आपको ये एरर्स नहीं मिलेगी, अगर मिलेगी तो आप इसको रिसॉल्व कर पाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद।